कैसे हो दोस्तों, आप सबों का INDRA ENGLISH Classes में फिर से एक बार स्वागत है। इस वीडियो में मैं Case को एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। इस पूरी वीडियो को देखने से पहले अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके पास मेरा अपलोड किया हुआ वीडियो इमीडिएटली पहुंच जाए। चलिए हम लोग Case के बारे में जानते हैं। Case होता क्या है, है ना। Case को हिंदी में कारक कहते हैं, लेकिन ये कारक जैसा है लेकिन पूरी तरह कारक नहीं है। आपको पता होगा कारक के आठ भेद होते हैं, लेकिन इंग्लिश में जो Case होते हैं उसके चार भेद होते हैं। इसका कारण है इंग्लिश में जो ये जो सॉरी हिंदी में जो संज्ञा या सर्वनाम होते हैं प्रयोग के अनुसार उसके आठ रूप होते हैं। उसके कितने रूप होते हैं? आठ। इसलिए कारक के क्या होते हैं? आठ भेद। और इंग्लिश लैंग्वेज में जो नाउन या प्रोनाउंस है प्रयोग के अनुसार उसके फोर फॉर्म्स होते हैं, यानी चार रूप होते हैं। इसलिए Case चार प्रकार के होते हैं। जब जब हम नाउन या प्रोनाउन का प्रयोग करते हैं, सेंटेंस में अलग अलग जगह पर यूज करते हैं, तो उसका रूप क्या होता है? बदल जाता है। उसके बदलते रूपों का अध्ययन ही क्या है? Case है। प्रयोग जैसे जैसे करते हैं, जैसे आप आई का ही लीजिए, कहीं पर आप आई लिखते हैं, कहीं पर आप मी लिखते हैं, कहीं पर आप माई लिखते हैं, कहीं पर आप माइन लिखते हैं। तो आई का ये चारों रूप है, है ना। तो इसी रूप, किस रूप का प्रयोग कहाँ होगा, कैसे होगा, यही जानना क्या है? Case है। चलिए हम लोग Case के बारे में थोड़ी सी जानकारी देखते हैं। इसके Case होता क्या, सबसे पहले इसका डेफिनेशन देखिए। यहाँ लिखा है the study of different forms of nouns और pronouns according to their usage is called case. क्या लिखा? Study of different forms of nouns और प्रोनाउंस, ये नाउन या प्रोनाउन के विभिन्न रूपों का अध्ययन है अकॉर्डिंग टू their usage, उनके प्रयोग के अनुसार, है ना। यही प्रयोग के अनुसार जो उसके विभिन्न रूप होते हैं, है ना, उसी के रूपों का अध्ययन क्या कहलाता है? Case कहलाता है। देखते हो लिखा है प्रयोग के अनुसार नाउन्स या प्रोनाउंस के विभिन्न रूपों का अध्ययन, विभिन्न रूपों का अध्ययन Case कहलाता है, है ना। विभिन्न रूपों के अध्ययन को क्या कहते हैं? Case कहते हैं, है ना। आप देखें नाउन्स या प्रोनाउंस जो होता है उसके फोर Kinds होते, उसके फोर नाउन्स या प्रोनाउंस जो होता है ना उसके फोर फॉर्म्स होते हैं, चार रूप होते हैं। इसलिए Case के कितने Kinds होते हैं? Four Kinds. देखिए लिखा है there are four kinds of case. Case के फोर Kinds है, सबका नाम देख सकते हैं। नॉमिनेटिव Case जिसको हिंदी में आप कर्ता कारक कहते हैं, ऑब्जेक्टिव Case जिसको आप हिंदी में कर्म कारक कहते हैं, पॉजिटिव Case जिसको हिंदी में आप संबंध कारक कहते हैं, वोकेटिव Case जिसको हिंदी में संबोधन कारक कहते हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं बारी बारी से, है ना, ये नॉमिनेटिव Case क्या है, है ना, ये नॉमिनेटिव Case क्या होता है इसको जानते हैं।
है ना। देखिए लिखा है nominative case, the use of a noun और pronoun as a subject in a sentence is called the nominative case, है ना। क्या लिखा, the use of a noun और प्रोनाउन, कोई नाउन या प्रोनाउन का use as a subject, subject के रूप में, इन ए सेंटेंस, कोई सेंटेंस में, is called कहलाता है नॉमिनेटिव Case. कोई सेंटेंस है उसमें आप जिसको सब्जेक्ट बनाते हैं, चाहे वह नाउन हो या प्रोनाउन हो या कोई अदर वर्ड्स हो, वो वर्ड नॉमिनेटिव Case में होता है। हिंदी भी लिख सक देख सकते हैं, जब किसी नाउन या प्रोनाउन का प्रयोग सब्जेक्ट के रूप में हो उसे नॉमिनेटिव Case में कहा जाता है। जब कोई नाउन या प्रोनाउन क्या बनकर आता हो, सब्जेक्ट बनकर आता हो, तो उसको आप कौन Case में कहते हैं, नॉमिनेटिव Case में कहते हैं। चलिए इसको हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। जैसे देखिए लिखा they are playing cricket, इस सेंटेंस में दे क्या है, सब्जेक्ट है। दे क्या है, सब्जेक्ट है, तो दे को आप कौन Case में कहेंगे, है ना, नॉमिनेटिव Case में। दे कौन Case में हो जाएगा, नॉमिनेटिव Case में। यहाँ देखिए Mohan has written a letter, यहाँ मोहन देखिए ये क्या है, सब्जेक्ट है, तो मोहन कौन Case में है, है ना, नॉमिनेटिव Case में है। मोहन कौन Case में है, नॉमि इस सेंटेंस में दे है नॉमिनेटिव Case में क्योंकि सब्जेक्ट है, इसमें मोहन है नॉमिनेटिव Case में क्योंकि ये सब्जेक्ट है। तो जो सब्जेक्ट होता है वह नॉमिनेटिव Case में होता है, इसको आप याद रखिए। चलिए अब देखिए अगला है ऑब्जेक्टिव Case, ये क्या होता है, है ना, इसको देखिए, है ना। जब आप जब सेंटेंस लिखते हैं तो किसी ना किसी वर्ड को सब्जेक्ट बनाते हैं, क्या है ना, कोई वर्ब होता है और वर्ब के बाद एक ऑब्जेक्ट होता है। जो नाउन या प्रोनाउन ऑब्जेक्ट बनता है वही ऑब्जेक्टिव Case में होता है। देखिए डेफिनेशन, यहाँ देखिए ऑब्जेक्टिव Case लिखा है, the noun और pronoun used as an object in a sentence is called the objective case. देखिए लिखा the noun और प्रोनाउन, वैसा नाउन या pronoun used as an object, जो ऑब्जेक्ट के रूप में प्रयोग होता है इन ए सेंटेंस, किसी सेंटेंस में, is called कहलाता है द ऑब्जेक्टिव Case, है ना। ये नॉमिनेटिव Case जो सब्जेक्ट होता है और ऑब्जेक्टिव Case में वैसे नाउन या प्रोनाउन होते हैं जो ऑब्जेक्ट होता है। हिंदी भी देख सकते हैं, जब किसी नाउन्स या प्रोनाउंस का प्रयोग ऑब्जेक्ट के रूप में हो तो उसे ऑब्जेक्टिव Case में कहा जाता है। ऑब्जेक्ट के तरह होगा तो कौन Case में हो जाएगा, ऑब्जेक्टिव Case में होगा। चलिए इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं, है ना। Ram has written a letter, इस सेंटेंस में देखिए लेटर क्या है, ऑब्जेक्ट है, तो इसको आप कौन Case में कहेंगे, ऑब्जेक्टिव Case में कहेंगे, है ना। ये कौन Case में हो जाएगा, है ना, ये ऑब्जेक्टिव Case में होगा क्योंकि ये लेटर क्या है, ऑब्जेक्ट है। फिर देखो दे आर हेल्पिंग अस, इसमें अस क्या है, ऑब्जेक्टिव Case में है, तो ये ऑब्जेक्टिव, ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्टिव Case में है। तो इस तरह आपने देखा Case जो है नाउन या प्रोनाउन के डिफरेंट फॉर्म से रिलेशन रखता है, है ना। नाउन्स या प्रोनाउंस जो होते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में, है ना, चार तरह से यूज होता है। That is why there are four kinds of case, इसलिए Case के फोर Kinds होते हैं, है ना। वो आप उसका नाम भी देख चुके हैं, nominative case, objective case, possessive case और वोकेटिव Case. अभी आपने नॉमिनेटिव Case के बारे में पढ़ा, है ना। दोज नाउन्स और pronouns which are used as a subject in a sentence is called the nominative case. जो नाउन या प्रोनाउन सब्जेक्ट की तरह प्रयोग होता है वह कौन Case में होता है, नॉमिनेटिव Case में। जैसे Sita and Geeta have gone to market, तो सीता एंड गीता सब्जेक्ट है, नॉमिनेटिव Case में हो जाएगा। सीता एंड गीता सब्जेक्ट है, नॉमिनेटिव Case में हो जाएगा। ऑब्जेक्टिव Case में जो ऑब्जेक्ट होता है, जैसे इस सेंटेंस में लेटर ऑब्जेक्ट है, है ना, अस ऑब्जेक्ट है, तो ये कौन Case में हो गया, ऑब्जेक्टिव Case में, है ना। वीडियो जब अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें, है ना, सबके पास तक पहुंचाएं ताकि सभी बच्चे, है ना, पढ़ सके, समझ सके, है ना। Thank you for watching this video.